हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका kubesimplify Hindi में। मेरा नाम है संयम पाठक और आप देख रहे हैं kubesimplify Hindi. आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करने जा रहे हैं, अगेन वो एक हाइप्ड अप टॉपिक है। कुछ लोग उसको अपने प्रोपेगेंडा के हिसाब से अलग तरीके से प्रचार करते हैं, बट हम उसको आज ब्रेक डाउन करके समझने की कोशिश करेंगे। तो टॉपिक का नाम है platform engineering. तो आज इस वीडियो में हम platform engineering के बारे में डिस्कस करेंगे, इस चीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे कि क्या DevOps dead है, DevOps में आगे क्या आने वाला है, DevOps और platform engineering में डिफरेंस क्या है, और क्या DevOps इंजीनियर की नौकरी खतरे में है। इन सब बातों के बारे में क्लैरिटी से सोचने की कोशिश करेंगे एग्जाम्पल्स के साथ। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको पता ही है क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करो, इस वीडियो को लाइक करो और शेयर करो, और खूब सारा प्यार इस चैनल को दो ताकि तुम और ऑसम कंटेंट मुझे बनाने पे मजबूर करते रहो। बाकी कमेंट सेक्शन में डाल दिया करो यार क्या क्या चाहिए, ठीक है, मैं पढ़ता रहता हूँ। तो platform engineering क्या है? platform engineering का मतलब ये है कि आप एक प्लेटफॉर्म बनाओगे, ठीक है, और यहाँ पे जो बाकी सारी टीम्स हैं आपकी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, ये ये टीम्स हैं, टीम ए जो कि प्रोडक्ट ए पे काम कर रही है, टीम बी जो कि प्रोडक्ट बी पे काम कर रही है, टीम सी जो कि प्रोडक्ट सी पे काम कर रही है। तो ये सारी टीम्स को कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए होगा, कुछ एप्लीकेशन डेवलप करने के लिए टूल्स चाहिए होंगे, और ये सारे लोग ये वाले प्लेटफॉर्म से एपीआईज या यूआई के थ्रू रिक्वेस्ट करेंगे। तो platform engineering वाली जो टीम है या platform engineering का जो कॉन्सेप्ट है वो क्या कहता है कि हम एक प्लेटफॉर्म तैयार करेंगे जिसको हम बोलेंगे आईडीपी। क्या मतलब आईडीपी का? Internal developer platform. तो हम एक Internal developer platform को जनरेट करेंगे, वो Internal developer platform से लोग अपने अपने रिसोर्सेज जो भी उनको चाहिए प्रोडक्ट्स बनाने के लिए उसको रिक्वेस्ट कर सकते हैं। अब पहले क्या होता था देखो DevOps में, अब ये तो तुम्हारे को स्टार्टिंग से मैंने ब्रेन में अब एकदम ऐसे बमसा फोड़ दिया कि platform engineering है क्या। चलो एक सीक्वेंस में समझने की कोशिश करते हैं इसको। तो सबसे पहले है नो DevOps. नो DevOps में क्या मतलब हुआ कि आपके पास एक है डेव टीम और एक है आपके पास जो करती है डिप्लॉय। अब डेव टीम का मतलब तो ये है कि ये तो बनाएंगे प्रोडक्ट को, ठीक है ना, ये प्रोडक्ट को बनाएंगे और शिप कर देंगे यहाँ पर, और डिप्लॉय करने वाले क्या करेंगे, उस पैकेज को लेंगे और डिप्लॉय करेंगे। इन इसको कोई नॉलेज नहीं है कि ये क्या काम कर रहा है और इसको कोई नॉलेज नहीं है कि इसको क्या इश्यूज आ रहे हैं। तो डिप्लॉयमेंट वाली टीम को कोई भी इशू आ रहा है, कहीं पे वो कोई चीज़ फट रही है, वर्जन का मिसमैच हो रहा है, तो वो फिर से यहाँ पर जाएंगे, इनको बोलेंगे, ये लोग फिर से उसका काम करेंगे, फिर से नई चीज़ शिप करेंगे depending on whatever factors that they have decide, और उसके बाद फिर से इन लोगों को वो फेंक देंगे।
तो इसमें क्या है, इनके बीच में एक दीवार है, मतलब ये लोग आपस में इतना कम्युनिकेट नहीं करते हैं, इन लोगों को आपस में एक दूसरे के टूल से कोई लेना देना नहीं है, और ये लोग सोचते हैं कि हम आ, मतलब हम सिर्फ काम करेंगे, प्रोडक्ट वगैरह शिप कर देंगे और उसके बाद डिप्लॉयमेंट का काम इनका है, स्केलिंग वगैरह ये सब चीज़ें ये लोग देखें, हमें कोई लेना देना नहीं, जो कि ठीक बात भी है। लेकिन इससे क्या है कि डिप्लॉयमेंट का जो टाइम है वो बढ़ता जाता है। आई I mean mean, इसको बोलते हैं टाइम टू प्रोडक्शन, ठीक है, टीटीपी, जो आपका टाइम टू प्रोडक्शन है टू शिप एनीथिंग, वो बढ़ता जाता है। अब ऑर्गेनाइजेशंस को क्या है कि हम लोग छोटे से छोटा फीचर भी, अब क्या होता है कि बहुत सारे, जैसे तुम एक एप्लीकेशन बनाते हो, व्हाट्सएप ले लो, कोई भी एप्लीकेशन ले लो, तो तुम देखते हो ना हर रोज के बेसिस पे एक न्यू अपडेट आ जाता है, आता है कि नहीं आता? न्यू क्या बहुत ज़्यादा अपडेट आता है, कई बार तो इतना फ्रीक्वेंट होता है कि डेली बेसिस पे अपडेट आ जाता है। पर वो डेली बेसिस वाले अपडेट फिर कैसे हों अगर ये इतना लंबा सा प्रोसेस हम फॉलो करेंगे, और इसके बाद जो आगे मॉनिटरिंग वाला स्टेज है वो सब पे सिक्योरिटी, वो सब पे तो हम अभी गए नहीं है, क्योंकि वो सब टीम्स भी अलग हो जाती हैं और वो सब देखने के लिए लोग भी अलग अलग हैं, तो काफ़ी डिस्कनेक्ट सा है। तो इसके लिए जो अप्रोच आई वो क्या आई कि हम लोग शिप टू, जो टाइम टू प्रोडक्शन है उसको कम करें और शिप टू प्रोडक्शन उसको फास्टर करें, तो हम जल्दी जल्दी नए नए फीचर्स को प्रोडक्शन में डाल पाएँ। इसीलिए ये आया DevOps. इसका क्या मतलब हुआ, इसको इसीलिए बोलते हैं कोलैबोरेशन है, कल्चर है, फलाना है, ढिमकाना है, उसको इसीलिए बोलते हैं ताकि जो साइलोस है ना, ये इसके बीच की दीवार हट जाए और डेवलपमेंट और ऑपरेशंस की जो टीम है, डेवलपमेंट और ऑपरेशंस की जो डिप्लॉयमेंट वाली टीम है उसको ऑप्स बोलते हैं, डेवलपमेंट और जो ऑपरेशंस की टीम है वो आपस में कोलैबोरेटिव तरीके से काम कर पाएँ डिफरेंट सेट ऑफ टूलिंग पे, ठीक है। अब क्या होता है, अब इसमें एक ये इन्फिनिटी वाला डायग्राम तुमने देखा होगा, इस इन्फिनिटी वाले डायग्राम के अंदर ये होती है सी आई सी डी, बड़े कॉमन से शब्द हैं, continuous integration and continuous deployment. तो उसका मतलब क्या है कि जैसे तुमने ये तुम्हारा गिट रिपॉजिटरी है, ठीक है, गिट रिपॉजिटरी में एक बंदे ने कोड लिखा, ठीक है, कोड लिखा उसने यहाँ पे डाल दिया, ठीक है। अब यहाँ पे एक सी आई पाइपलाइन लिखी हुई है। सी आई पाइपलाइन का काम क्या है, जैसे ही कोड आएगा वैसे ही हम उसका एक डिप्लॉयबल आर्टिफैक्ट जनरेट करेंगे, ठीक है। और उसके बाद इसके अंदर वो टेस्टिंग जो बिल्ड बिल्ड वाली होती है ना, बिल्ड बिल्ड कर दिया कोड को, फिर टेस्ट भी कर दिया कोड को, और उसके बाद हमारे पास आर्टिफैक्ट तैयार हो गया, आर्टिफैक्ट को पुश कर दिया रजिस्ट्री के अंदर। अब आर्टिफैक्ट को पुश कर दिया रजिस्ट्री के अंदर, अब उसके बाद हमने क्या करना है, इसको डिप्लॉय करना है। डिप्लॉय कहाँ करना है, एक इंफ्रा के अंदर करना है। तो एक इंफ्रा भी बना तैयार होगा, तो इंफ्रा के अंदर डिप्लॉय होगा और उसमें या तो तुम वन क्लिक डिप्लॉय कर दो और या तुम ऑटोनॉमस वे के अंदर C I C D continuous integration continuous deployment in automated way करोगे तो जैसे ही नई इमेज यहाँ पुश होगी वो ऑटोमेटिकली डिप्लॉय हो जाएगी।
ये सारे प्रिंसिपल से ही काफ़ी काफ़ी सारी चीज़ें इवॉल्व होती हैं, जैसे कि गिटॉप्स इन्वॉल्व होता है जो कि modern C I C D for Kubernetes kind of कह सकते हो। Git is the single source of truth and फलाना ढमकाना। काफ़ी सारी वीडियोस मेरे इंग्लिश वाले चैनल पे है, यहाँ पर भी कभी बना देंगे, ठीक है। अब क्या है सीन, अब समझने की कोशिश करना। प्रॉब्लम, अब DevOps का तो बढ़िया चल रहा है, ठीक है, सी अब ये तो ठीक है, चलो सी आई के हैं बहुत सारे टूल्स हैं, सी डी के हैं बहुत सारे टूल्स हैं, फिर इंफ्रा है। अब इसमें भी काफ़ी काफ़ी सारे इंजीनियर हैं, कुछ लोग आते हैं इंफ्रा इंजीनियर, ठीक है, कुछ लोग आते हैं DevOps इंजीनियर, फिर कुछ लोग अब आ जाते हैं क्यूबर वो एस आर ई, ठीक है। इनका देखो काम क्या है, रिलायबल सिस्टम्स को चलाना, रिलायबल तरीके से एप्लीकेशन को डिप्लॉय करना, मॉनिटर करना, सिक्योर करना। तो इंफ्रास्ट्रक्चर इंजीनियर्स वालों में जैसे टर्मिनोलॉजी और again case to case basis, company to company basis, requirement to requirement basis होगा ये सारा काम। अभी मैं इंफ्रास्ट्रक्चर इंजीनियर आता है तो हो सकता है उसका काम इंफ्रा लेवल पे ज़्यादा हो। DevOps इंजीनियर आ रहा है कि भाई उसने सारा देखना है, सी आई सी डी सारी पाइपलाइन वो लिखेगा, कोई भी ऑटोमेशन, ऑटोमेशन है तो ऑटोमेशन की स्क्रिप्ट्स वो लिखेगा, कोई भी नए नए टूल इंटीग्रेट करने हैं, क्लाउड इंटीग्रेट करना है, ये वो सब कुछ वो देखेगा। एस आर ई ये मॉडर्न टर्म होगी, साइट रिलायबिलिटी इंजीनियर, ये लोग के जो भी सारा ये है सी आई सी डी ऑटोमेशन ये तो है ही है, उसके ऊपर से मॉनिटर सारे एस एल एज वगैरह देखना कि भाई एप्लीकेशन कितनी अच्छी चल रही है, कितनी अच्छी नहीं चल रही, उसको मॉनिटर करना, सही तरीके से चलाना, सही, सही तरीके की मॉनिटरिंग इंप्लीमेंट करना ताकि हम एस एल एज को फॉलो कर सकें और वो सारी चीज़ें। हर एक के लिए अलग अलग टूलिंग होती है। तो मैं जो DevOps रोड मैप अपना बनाया हुआ है उसमें मैंने यही समझाया हुआ कि कैसे हम DevOps रोड मैप को डिवाइड करते हैं डिफरेंट डिफरेंट उसमें, और हर एक की कितनी कितनी सारी टूलिंग है और कौन कौन सी एक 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 तो तुम्हें आनी ही चाहिए, ठीक है। उसके अंदर काफ़ी सारे फिर कंसेप्ट आते हैं, आई ए सी, सिक्योरिटी, आई ए सी में टेराफॉर्म, क्रॉस प्लेन, पुलुमी और ये सारे तुम्हारे आ जाते हैं। बट इस वीडियो में हम क्या साबित करना चाह रहे हैं और हम क्या डिस्कस करने वाले हैं platform engineering के बारे में। तो अब DevOps सही है, DevOps बढ़िया चल रहा है, फिर क्या प्रॉब्लम आ गई अचानक से जो हमें हम इतना चीखने लग गए platform engineering, platform engineering, DevOps is dead, DevOps is dead, ऐसा क्यों होने लग गया एकदम से? मैं बताता क्यों होने लग गया। एक तो प्रोपेगेंडा पुश की वजह से कि लोग ऐसे बोलने लग गए, ये चीज़ें फैलाने लग गए कि DevOps is dead, फिर कुछ सारी पब्लिकेशन में आने लग गया कि DevOps is dead, long live platform engineering, सिर्फ अब platform engineering रहेगी, DevOps रहेगा नहीं। ये है क्या जुगाड़, क्या है, अब समझने की कोशिश करते हैं। देखो हमारे पास थोड़ी बहुत टीम्स हैं यहाँ पे, ठीक है, ये एक टीम है, ये एक टीम है, ये एक टीम है, ये एक टीम है, ठीक है, ये होगी ए बी सी डी, ये चार टीम है हमारे पास। चार टीम में अलग अलग इंजीनियर्स हैं, ठीक है ना। चारों की चार टीम के अंदर एक एप्लीकेशन डेवलपर होगा एप्लीकेशन डेवलप करने के लिए, फिर एक DevOps इंजीनियर होगा किसी भी लेवल का जो कि सारा इंफ्रा और ये सब चीज़ें हैंडल करता है, फिर ये भी दो से दो से तीन भी हो सकते हैं depending on the size of the project. So let's say A एक स्मॉल प्रोजेक्ट है, बी एक लार्ज प्रोजेक्ट है, ठीक है, सी है, इसमें भी चार तीन चार इंजीनियर हैं, डी में भी है। तो यहाँ पे कुल मिला के हर एक टीम के अपने अपने DevOps Engineers हैं, अपने अपने टूलिंग है जो सारी डेवलपर्स की है। तो अब सीन ये है कि हमें अपनी टीम्स को केपेबल बनाना है इस तरीके से। पहली बात तो सारे DevOps इंजीनियर अपने अपने बुद्धिमत्ता के हिसाब से अपने अपने टूल्स को यूज़ करेंगे। यहाँ पे जो कहता है भाई टीम ए वाले कहते हैं कि हमें तो क्यूबरनेटिस पसंद है, टीम बी वाले कहते हैं हमें तो नोमैड पसंद है, टीम सी वाले कहते हैं हम तो डॉकर से ही खुश हैं, टीम डी वाले कहते हैं हमें मॉनिटरिंग करने के लिए सिर्फ प्रोमीथियस चाहिए, टीम बी वाले कहते हैं हमें थैनोस भी चाहिए, टीम ए क्योंकि ये लार्ज प्रोजेक्ट है, टीम ए वाले कहते हैं हम आ, जो सीक्रेट स्टोर है वॉल्ट उसको यूज़ करेंगे, टीम बी सी वाले कहते हैं कि हम कोई और ही अपना स्टोरेज वो सीक्रेट स्टोर यूज़ करेंगे, केवी स्टोर जो भी किसी क्लाउड में अवेलेबल है। तो इससे क्या होता है, एक सिंगल कंपनी एक सिंगल कंपनी के अंदर हमारे डिफरेंसेस क्रिएट हो गए। So there is no standardization, यहाँ पे स्टैंडर्डाइजेशन ख़त्म हो जाती है बिल्कुल ही। There is no security. अब क्या है, सारी की सारी सिक्योरिटी ऑडिट अगर करनी है हर टीम के हर टूल के अलग से सिक्योरिटी ऑडिट होगी, तो स्टैंडर्डाइज टूल नहीं है, स्टैंडर्डाइज सिक्योरिटी ऑडिट नहीं है, स्टैंडर्डाइज पॉलिसीज नहीं है। और ये सारी टीम्स जो हैं वो आपस में ही स्ट्रगल कर रही हैं, आपस में ही टाइम कंज्यूम कर रही हैं, और आपस में फिर एक डुप्लीकेशन, सारा डुप्लीकेशन का बहुत बड़ा फैक्टर आ जाता है। जैसे इसने भी क्यूबरनेटिस क्लस्टर चला लिया सपोज, इसने भी क्यूबरनेटिस क्लस्टर चला लिया, इसने भी क्यूबरनेटिस क्लस्टर चला लिया, इसने भी क्यूबरनेटिस क्लस्टर चला लिया, हर क्लस्टर की कॉन्फ़िगरेशन अलग, हर क्लस्टर के क्लाउड अलग, हर क्लस्टर का सारा सीन कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग सब कुछ अलग। तो सबने अपनी अपनी टेराफॉर्म स्क्रिप्ट्स लिखी हैं, किसी ने कोई और लिखा है पुलुमे के थ्रू, किसी ने और लिखा है क्रॉस प्लेन के थ्रू। तो ये तो पूरा का पूरा आर्किटेक्चर एक ही कंपनी के अंदर चार टीम ने डिफरेंट तरीके से कर लिया ना। तो ये यहाँ पे ये प्रॉब्लम आ जाती है कि ये क्यों हो रहा है, इसको एलिमिनेट कैसे किया जाए। इसको एलिमिनेट इसी तरीके से कर सकते हैं कि एक स्टैंडर्डाइजेशन हम डिफाइन करें कि भाई हमारी कंपनी के अंदर, हमारी कंपनी के अंदर, जैसे मैं नीचे यहाँ पे आते हैं, हमारी कंपनी के अंदर क्या होगा, हमारी कंपनी के अंदर एक स्टैंडर्ड सेट ऑफ टूल्स आएंगे। जैसे कि अगर तुम्हें डिप्लॉय करना है तो हम क्यूबरनेटिस में, अगर तुम्हें गिटऑप्स करना है तो हम आर्गो सीडी से करें, अगर तुम्हें सीक्रेट्स मैनेज करने हैं तो हम वॉल्ट यूज़ करेंगे, वॉल्ट्स में सारे सीक्रेट स्टोर करेंगे, उसके बाद सीक्रेट स्टोर ऑपरेटर या सी एस आई ड्राइवर जो भी तुम्हें यूज़ करना है उसके थ्रू हम आ जाएंगे। उसके बाद हमें सी आई किससे करनी है, GitHub एक्शन से करनी है, ठीक है। ये तो सारे कॉमन हो क्योंकि ये सबको चाहिए और ये हमने डिफाइन भी कर दिए। तो ये एज अ प्लेटफॉर्म बनाया platform engineers पे। अब मैं बताऊंगा ये कौन है, ये प्लेटफॉर्म इंजीनियर कहाँ से आते हैं, ये लोग कौन है, ये लोग, इसके बारे में बात बात करता हूँ मैं। तो ये अभी मान के चलो कि ये एक प्लेटफॉर्म है। अब ये जो एक प्लेटफॉर्म है वो सारी टीम्स जो ऊपर थी उनको चारों को नीचे ले आते हैं। तो ये जो चारों की चारों टीम्स थी ऊपर, अब ये क्या करेंगे, अब ए वाली टीम कहेगी भाई मेरे को फटाफट से एप्लीकेशन डिप्लॉय डिप्लॉय करनी है प्रोडक्शन में, एक फटाफट से क्यूबरनेटिस क्लस्टर दे दो जिसके अंदर आर्गो सी डी हो, एक वॉल्ट भी दे दो, एक GitHub एक्शन के लिए रिपोजिटरी स्केलेटन टेम्पलेट भी दे दो। तो वो लोग प्लेटफॉर्म से या तो यूआई, एक सिंपल यूआई या सीएलआई के थ्रू रिक्वेस्ट करेंगे और इनको ये सब चीज़ें मिल जाएंगी। अब ये सब चीज़ें तो इसको मिलेंगी, ये pre configured according to the company standards, pre configured according to the security standards, pre configured according to the standardization of the company that level has set. और इसमें डुप्लीकेशन नहीं होगी क्योंकि सारी टीम्स के पास सिमिलर सेटअप होगा। तो बेसिकली एक ही प्लेटफॉर्म सारी टीम्स को सर्व कर रहा है। तो यहाँ पे हमने इतना कुछ बचा लिया, टाइम बचा लिया, इन लोगों का टाइम बचा लिया, जहाँ पे इन लोगों को ये सेटअप नहीं करना, कोई रिसर्च वर्क नहीं करना, डायरेक्टली ये बोलेंगे भाई एक क्लस्टर दे दो, प्लेटफॉर्म को बोलेंगे, प्लेटफॉर्म कहेगा ये लो भाई एक क्लस्टर, वो बोलेंगे क्लस्टर में आर्गो सी डी भी चाहिए, ये लो जी क्लस्टर के अंदर आर्गो सी डी। तो जो भी चाहिए वो प्लेटफॉर्म से मांगते चले जाएंगे, प्लेटफॉर्म उनको देता चला जाएगा और ये टीम जल्दी से जल्दी अपना कोड लिख के और इसको फिर प्रोडक्शन में पुश कर देगा, सारा काम सही हो जाएगा। अब आते हैं कि अब तुम्हें platform engineering क्लियर हो जानी चाहिए कि प्लेटफॉर्म है क्या। इसको ही बोलते हैं आईडीपी, जैसे मैंने पहले कहा इंटरनल developer platform. अब देखो सीन क्या है कि लोग ये बोल रहे हैं कि DevOps इंजीनियर की नौकरी खतरे में है, DevOps का कंसेप्ट ही खतरे में है। मेरे अकॉर्डिंग क्या है, DevOps इवॉल्व होता रहता है, ये इसकी नेक्स्ट आइटरेशन है। जो platform engineering है वो DevOps की नेक्स्ट आइटरेशन है। क्या मतलब हुआ इसका नेक्स्ट आइटरेशन, मतलब ये इवॉल्व हो गया कंसेप्ट। अब DevOps इंजीनियर की जो नेक्स्ट आइटरेशन है वो है प्लेटफॉर्म इंजीनियर। मतलब अब लोग ज़्यादातर प्लेटफॉर्म हैंडल करा करेंगे बड़ी बड़ी कंपनीज में, छोटी कंपनीज में अभी भी छोटी छोटी टीम्स में। वैसे भी ये जो चार टीम वाले लोग हैं इनके अंदर भी एक एक DevOps इंजीनियर तो रहेगा ही, क्योंकि देखो अगर तुम एक क्लाउड प्रोवाइडर है, एक क्लाउड प्रोवाइडर से एक वीएम का इंस्टेंस और काफ़ी सारी सर्विसेज जैसे कि क्यूबरनेटीज़, मैनेज क्यूबरनेटीज़ और ये सारी चीज़ें भी लेते हो, तो कोई एक सिंगल पर्सन तो तुम्हारी टीम में होता है ना जो ये सब मैनेज करता है। हालांकि पूरा का पूरा मैनेज सर्विसेज है जो गूगल क्लाउड या सीवो क्लाउड या कोई भी क्लाउड है वो मैनेज करता है, लेकिन इंटरनली एक बंदा तो होता है ना तुम्हारी टीम में जो ये सब चीज़ें देखता है और मैनेज करता है। सिमिलर टू दैट यहाँ पे दो से तीन या तीन से चार DevOps इंजीनियर नहीं होंगे, एक एक DevOps इंजीनियर ही होगा जो पूरे के पूरे इंफ्रा की टेक केयर कर सकता है, क्योंकि उसको सब कुछ मेंटेन नहीं करना। जो इंफ्रा है वो सब कुछ तो प्लेटफॉर्म इंजीनियर ही वो करेगा। जैसे टिकट रेस करी platform engineering टीम को उन्होंने सॉल्व कर दी, लेकिन फिर भी हमें एक एक DevOps इंजीनियर या एक एक एस आर ई या प्लेटफॉर्म जो भी तुम कहोगे वो यहाँ पे चाहिए होगा, ताकि वो वो इस टीम के इंफ्रा और यूटिलिटीज़ और इन सबको मैनेज कर सके।
अब ये कह लो कि इनकी नौकरी खतरे में है तो ये बात गलत है। मैं बताता हूँ क्यों, क्योंकि जो प्लेटफॉर्म बनेगा, जो तुम्हारा प्लेटफॉर्म बनेगा वो भी तो यही लोग बनाएंगे। देखो प्लेटफॉर्म इंजीनियर्स के लिए तुम्हें क्या चाहिए होंगे, एप्लीकेशन डेवलपर चाहिए होंगे जो प्लेटफॉर्म की एपीआईज को लिखेंगे, जो इंटीग्रेट करेंगे। जैसे हमारे पास टूल्स होते हैं कुछ, जैसे बैक स्टेज है, बैक स्टेज एक ओपन सोर्स टूल है जिसके थ्रू तुम प्लेटफॉर्म क्रिएट कर सकते हो। और काफ़ी सारे टूल्स अब आ चुके हैं मार्केट में, पेड, फ्री, फ्री टीयर वाले, जो कि हमें हेल्प करते हैं जल्दी से जल्दी एक इंटरनल डेवलपर प्लेटफॉर्म बनाने के लिए। आजकल बात ही इसी की हो रही है कि इंटरनल डेवलपर प्लेटफॉर्म हम जल्दी से जल्दी बनाएं कैसे, तो उसके लिए इसकी हेल्प करने के लिए भी एक टूल्स होते हैं जो कि प्लगइन बेस्ड होते हैं। प्लगइन इसके अंदर तुम प्लग एंड प्ले करते रहो और फिर एपीआई इससे एक्सपोज कर दो और फिर बाकी जो टीम्स हैं इसको कंज्यूम कर पाएंगी। तो यहाँ पे एक ऐप एप्लीकेशन डेवलपर्स होंगे, यहाँ पे DevOps के इंजीनियर्स भी होंगे जो इस पूरे प्लेटफॉर्म की टेक केयर करेंगे। अब तुम इन्हें भी चाहे प्लेटफॉर्म इंजीनियर बोलो, इन्हें भी चाहे प्लेटफॉर्म इंजीनियर बोलो, इनको कंबाइंड करके भी चाहे प्लेटफॉर्म इंजीनियर बोलो। देखो टर्मिनोलॉजी डिफरेंट हो सकती है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं। तो टर्मिनोलॉजी तुम्हारी डिफरेंट हो सकती है, उसमें कोई इशू नहीं आएगा। हमें अभी समझने की कोशिश ये करनी है, प्लेटफॉर्म कोई ना कोई तो बनाएगा, तो वो प्लेटफॉर्म बनाने के लिए जो लोग चाहिए वो यहीं से आएंगे सारे, और जो DevOps इंजीनियर हैं वो यहाँ पे ना होके अब यहाँ पे होंगे। तो बात सिर्फ इतनी है, ऐसा नहीं है कि DevOps की नौकरियां ही खत्म हो जाएंगी या platform engineering की नौकरी। देखो नाम तुम कुछ भी दे दो, है ना, नाम तुम कुछ भी देखो, ओवरलैप तो रहेगा ही काफ़ी सारे सेट्स में। जैसे तुम्हें क्लाउड आना चाहिए, तुम्हें क्यूबरनेटिस आनी चाहिए, तुम्हें आर्गो सी डी आना चाहिए, हो सकता है कोई बोले तुम्हें गोलैंग आनी चाहिए और तुम्हें तीन चार चीज़ें और आनी चाहिए। तो ये, ये सारे फैक्टर्स जो है वो स्किल सेट, तो काफ़ी सारा स्किल सेट ओवरलैप तो होगा ही platform engineering और DevOps के अंदर, ये बात तो तय है, क्योंकि ऑप्शन नहीं है ना कोई। तुम्हें मैनेजमेंट करनी है और तुम्हें सेटअप करना है, तुम्हें ये सब करना है, तो वो सब तो बेस्ट प्रैक्टिसेस ये वो, तो तुम्हें DevOps इंजीनियर तो लगेंगे, एस आर इंजीनियर्स तो लगेंगे, तो वही सारे इंजीनियर्स तो लगेंगे, तो इसमें फिर जॉब्स तो कहीं नहीं गई। देखो नाम चेंज हो गया, जॉब्स के नाम और टाइटल्स और ये सब चेंज होते रहेंगे, रिस्पॉन्सिबल रिस्पॉन्सिबिलिटीज जो है वो कहीं ना कहीं तक सेम रही। समझ में आया? तो आई होप तुम्हें जिस्ट मिल गई हो कि platform engineering क्या है, platform engineering और DevOps में फ़र्क क्या है। जैसे DevOps से हम स्टार्ट हुए थे, ये उसकी नेक्स्ट आइटरेशन है, और इसमें टीम्स को बहुत सारा फ़ायदा हो जाता है क्योंकि इसमें स्टैंडर्डाइजेशन कर सकते हैं, सिक्योरिटी बेस्ड प्रैक्टिसेस इंक्लूड कर सकते हैं, डेवसेकॉप्स को इंक्लूड कर सकते हैं, सारा कुछ इंक्लूड कर सकते हैं। अच्छा, इसमें एक और भी चीज़ होगी अब, अब जैसे प्लेटफॉर्म भी जो है वो हमारा एक्सटेंसिबल होना चाहिए, क्योंकि जैसे अब टीम है, अब मैं ऐसे ही बनाता हूँ गोले गोले से ना, टीम ए बी सी डी है। अब ऐसा हो सकता है कि चारों में जो मैंने पहले चार टूल्स किए थे क्यूबरनेटिस, आर्गो सी डी वगैरह, ये सब तो ये चारों को चाहिए, तो ये हम प्लेटफॉर्म में डाल ही दिया। अब ऐसा हो सकता है कि एक ये स्पेसिफिक टीम को एक टूल चाहिए हो, शायद कैप्टन, और बाकियों को नहीं चाहिए। तो ये वाला हम इसको बोलेंगे, ये प्लेटफॉर्म इंजीनियर्स कहेंगे चलो ये वाला टूल हम तुम्हें सेटअप करके दे देते हैं, लेकिन हम प्लेटफॉर्म में नहीं डालते क्योंकि बाकी टीम्स को नहीं चाहिए और तुम्हें नहीं लगता कि ये टूल बाकी चीज़ बाकी सारी टीम्स को चाहिए होगा। लेकिन अगर ये वाली टीम कहती है कि नहीं हमें एक टूल चाहिए केड़ा, और हमें हमें लगता है एज अ प्लेटफॉर्म इंजीनियर कि नहीं यार ये वाला टूल तो हो सकता है आने वाली टीम्स को और बाकी सारी टीम्स को भी ज़रूरत हो, तो हम इसको एज अ प्लेटफॉर्म ही इंटीग्रेट कर देंगे और फिर लोग प्लेटफॉर्म से डायरेक्ट रिक्वेस्ट करके अपना जो केड़ा की इंस्टॉलेशन वगैरह है प्लग एंड प्ले सिस्टम के थ्रू उसको ले लेंगे। तो ये सारी चीज़ें होती है। प्लेटफॉर्म भी एक्सटेंसिबल होना चाहिए कुछ हद तक, बहुत रिजिड प्लेटफॉर्म्स नहीं बन सकते। बट इसमें यह है कि काफ़ी सारे टूल्स में तुम्हारी चॉइस ख़त्म हो जाती है, मतलब तुम्हें इतना कंपेयर नहीं करना, जैसे गिटॉप्स है उसमें फ्लक्स यूज़ करें, आर्गो आर्गो सी डी यूज़ करें, भाई तुम्हारी कंपनी का स्टैंडर्ड है, तुम्हारी कंपनी का नॉर्म है, तुम्हें कोई आर एन डी नहीं करनी, तुम्हें कुछ नहीं करना, अपनी प्रेफरेंस नहीं बतानी, तुम ईजिली जो भी टूल अवेलेबल है आर्गो सी डी वाला वो यूज़ करो, सीक्रेट का टूल है वॉल्ट है उसको यूज़ करो, डिप्लॉयमेंट करने के लिए क्यूबरनेटीज़ है उसको यूज़ करो। तो वो सारी चीज़ें जो है वो स्टैंडर्डाइज हो जाती है। ना तुम्हें रिसर्च करनी, तुम्हारा रिसर्च टाइम बचेगा, ना तुम्हें कोई ऐसे डुप्लीकेसी करनी है बिटवीन द डिफरेंट टीम्स, वो भी तुम्हारा बचेगा, स्टैंडर्डाइजेशन हो जाएगी, सिक्योरिटी तुम्हारी हो जाएगी। तो कंपनीज को इसका बहुत ज़्यादा फायदा है, टीम्स को इसका बहुत ज़्यादा फायदा है। इन दी एंड जो लोग काम करेंगे वो DevOps engineer, platform engineer, title change होते रहेंगे, काम काफ़ी हद तक सेम रहेगा, तो स्किल सेट काफ़ी हद तक सेम रहेगा, तो तुम्हें वो सब तो सीखना ही पड़ेगा। तो इसलिए ये मत सोचो कि ये हो जाएगा चेंज होगा। सैलरी भी डिपेंड करती है कि सैलरी तुम्हें इसमें ज़्यादा मिलेगी या इसमें कम मिलेगी, DevOps इंजीनियर को कम मिलेगी और प्लेटफॉर्म इंजीनियर को ज़्यादा मिलेगी। देखो ये तो टाइम टू टाइम डिपेंड करेगा कि किसको कितनी सैलरी मिलती है, totally dependent on the organisation. मैंने ऐसा कोई अभी तक सर्वे देखा नहीं है जिसमें ऐसा लिखा है कि प्लेटफॉर्म इंजीनियर की सैलरी हाई हाई है DevOps से, हो भी सकती है, मुझे क्योंकि आइडिया नहीं है। आ, हो सकता है कि प्लेटफॉर्म इंजीनियरिंग क्योंकि फैंसी टाइटल है, लेकिन उसके अंदर तुम्हारे डिमांड भी और ज़्यादा हो सकती है कि तुम्हें आ, हो सकता है क्यूबरनेटीज़ और तीन चार चीज़ों के अलावा, क्लाउड वगैरह के अलावा एक दो आइटम और मांग रहे हो, तो अगर तुम्हारे पास वो है तो ऑब्वियसली जितना स्किल सेट ज़्यादा तुम शो करोगे उतना तुम्हारे को पैसा भी ज़्यादा मिल सकता है, है ना। तो उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो आई होप इस वीडियो में आपको पता लगा हो कि प्लेटफॉर्म इंजीनियरिंग क्या होती है, किस बला का नाम है प्लेटफॉर्म इंजीनियरिंग। जो लोग हाइप कर रहे हैं कि DevOps is dead, DevOps is dead, long live platform engineering, उसका मतलब क्या है, असली मतलब क्या है, रादर देन कि uh, लोगों के प्रोपेगेंडा में फॉल करने की बजाय सही से समझो कि प्लेटफॉर्म होते क्या है, इंटरनल डेवलपर प्लेटफॉर्म्स कंपनीज को किस तरीके से बेनिफिट कर सकते हैं। ठीक है, बहुत छोटी कंपनीज में I D Ps बनाने का मतलब नहीं भी नहीं होता, क्योंकि एक छोटी सी कंपनी में इतने सारे प्रोसेसेस रखने की कोई मतलब नहीं होगा कि एक छोटी सी टीम एक छोटा सा प्रोडक्ट अगर बना रही है तो उसमें इतना बड़ा मतलब नहीं है। लेकिन हाँ, अगर हमारे पास मल्टीपल टीम्स हैं, मल्टीपल टीम्स में मल्टीपल DevOps इंजीनियर्स हैं, मल्टीपल टीम्स में multiple DevOps engineer multiple multiple tools use कर रहे हैं, then it becomes very important. ठीक है, तब ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो आई होप वीडियो में मज़ा आया हो, एंजॉय किया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, और मिलते हैं अगली वीडियो।